उपमंडल नालागड के तहत पहाड़ी हलके राम शहर में इन दिनों तेंदवी की देश्षत फैली हुई है आपको बता दे कि एक घर के आंगन में घूंटा हुआ तेंदवा दिखाई दी रहा है पहले तेंदवा जंगल की ओर सी घर की दिवारू पर चलता हुआ दिखाई दी रहा है और उसके बाद घर के आंगन में आकर घर के बाहर घूंग रहे कुट्डी को उठा कर ले जाता है ये सारी तस्वीरे घर के बाहर लगें सीसी टीवी केमरे में क्याट हुई है सीसी टीवी कैमरे में साफ तोर पर देखा जा सकता है कि किस तरह तेंडवा घर के बाहर जंगल की ओर से आता है और पहले घर की दिवारों पर घूमता रहता है उसके बाद घर के आंगन में आता है और फिर घर के बाहर घूम रहे एक कुत्ते को उठा कर लेकर वहां से चला ज पूरे रामशहर क्षीत्र में दह्षत का महौल बना हुआ है। मैं बाहर ट्वालेट के लिए निकला था। उच्टाइम देखा हूँ। एक बार उसने मेरी तरफ देखा तो आइस्ता आइस्ता और कुस्ती घ्राउंड से गली के भीश में यहाँ बजरी कड़े ट्रांसफार्म की और परकुल निकले। ट्रवा जंगल की ओर से घर की दिवारू पर चलता हुआ दिकाई दे रहा है और उसके बाद घर के आंगन में आकर गर के बाहर घूम रहे कुट्टी को उठा कर ले चाता है। ये सारी तस्वीरे घर के बाहर लगे सीसी टीवी कैमरे में क्याट हुई है। सीसी टीवी कैमरे में साफ तोर पर देखा जा सकता है कि किस तरह तीनवी के घर के बाहर जंगल की ओर से आता है। और पहले घर की दिवारों पर घूमता रहता है। उसके बाद घर के आंगन में आता है और फिर घर के बाहर घूम रहे एक कुट्टी को उठा कर ले कर वहां से चला जाता है। तेन्दवे के घर के आंगर में गूगनी की तस्वीरों के बाद पूरे रामशेहर क्षीतर में देह्शत का महौल बना हुआ है और लोग अपने ही घरों में अपने आपको सुरक्षित महसूस कर रही है लोगों ने सरकार और विभाग से इस तेंदवे से निजात दिलाने की मांग उठाई है ताकि कोई अप्रिय घटना घटित ना हो सके और किसी को भी कोई जानमाल का नुकसा ना हो लाइफटेम्स च्रिवी के लिए नालगड से आजे रतन कीवेट पउट